इनके लब रंगी की निछावर थी कि जिसने
हनफी पूछने चाहते हैं कि मस्जिद के इमाम साहब हैं वो सुन्नत नहीं पढ़ते, सिर्फ फ़र्ज़ नमाज़ पढ़ते हैं और चले जाते हैं, और फ़र्ज़ नमाज़ ही के टाइम पर आते हैं, मुसल्ले पर नमाज़ पढ़ा के फिर चले जाते हैं, तो उनको पहली और बाद की सुन्नतें पढ़ते नहीं देखा गया, तो ऐसी सूरत में क्या इनके पीछे नमाज़ हो जाएगी या नहीं होगी? ऐसा है कि इमाम साहब आपके सामने अगर सुन्नत नहीं पढ़ते या मस्जिद में सुन्नत नहीं पढ़ते तो ये इस चीज़ की दलील नहीं है कि इमाम साहब मुतलक़न सुन्नत नहीं पढ़ते। मुमकिन है कि वो घर जाकर या अपने हुजरे वगैरह में जाकर सुन्नतें पढ़ते होंगे, तो हुस्न ज़न रखना चाहिए और बदगुमानी करना ये हराम है किसी भी मुसलमान पर, और इमाम पर तो फिर ये कि ज़्यादा उलमा अहले सुन्नत की जानिब बदगुमानी है तो शदीद है। तो इसलिए एक मरतबा आप या तो तहकीक कर लें कि इमाम साहब सुन्नतें पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते हैं। ऐसा नहीं होगा कि मस्जिद के इमाम और सुन्नतें ना पढ़ें। बहुत से लोग ऐसे होते हैं, ख़ुद मैं भी इसी अमल को करता हूँ कि फ़र्ज़ नमाज़ के बाद फ़ौरन अपने घर की तरफ लोग जो है ना कुछ चले जाते हैं और फिर घर पे आने के बाद सुन्नतें पढ़ते हैं। यहाँ तक कि ईशा के वित्र भी घर के अंदर लोग पढ़ते हैं, ये तजुर्बा और देखा भी गया और ऐसा होता भी है। तो इमाम साहब के साथ तो अक्सर ये मामला है कि वो सुन्नतें पढ़कर हुजरे से आते हैं, ऐसा नहीं होता, बहुत कम चांसेस या कम जगह पर ऐसा मामला होता है कि जहाँ इमाम साहब मस्जिद में सुन्नतें पढ़ें। फ़जर की नमाज़ होती है तो वो फ़र्ज़ नमाज़ के वक्त में आएंगे, मुसल्ले में नमाज़ पढ़ा के चले जाएंगे। इसी तरह जुम्मा वगैरह पढ़ के चले जाते हैं और बाज़ सूरतों में इमाम साहब मस्जिद में सुन्नतें पढ़ रहे होते हैं। तो अगर आपके इमाम साहब के साथ ये सूरत है कि उनको सुन्नत पढ़ता नहीं देखा गया तो आप तहकीक करें, मालूम करें कि सुन्नत पढ़ते हैं या नहीं, और आपको इस तहकीक और मालूम की ज़रूरत भी नहीं है क्योंकि वो उनका मसला है कि इमाम साहब सुन्नतें पढ़ें या ना पढ़ें, लेकिन फिर भी बदगुमानी उन पर नहीं करी जा सकती। नमाज़ उनके पीछे हो जाएगी चाहे आपके सामने उन्होंने सुन्नत ना पढ़ी हो। तो सुन्नत इमाम साहब नहीं पढ़ते मस्जिद में, लेकिन हुजरे में ज़रूर पढ़ते होंगे। आप एक मरतबा पूछ लें और उनके पीछे जमात से वो नमाज़ आप पढ़ सकते हैं, नमाज़ पढ़नी चाहिए। फ़कत इसलिए नमाज़ या जमात को तर्क नहीं किया जा सकता कि हमने उनको सुन्नत पढ़ते हुए नहीं देखा।
पत्थर में हसन लाले पुरनवार बनाया।